Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे GPS सिस्टम के कंपोनेंट्स के बारे में। GPS means Global Positioning System. Basically हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो ये एक सैटेलाइट बेस्ड नेविगेशन सिस्टम होता है। हम GPS की स्टोरी में बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएँगे। अगर आपको इसके बारे में और ज़्यादा एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप प्रीवियस लेक्चर्स को जाकर देख सकते हैं। आज हम सिर्फ कंपोनेंट्स ऑफ GPS सिस्टम के बारे में डिस्कस करेंगे। GPS सिस्टम के जनरली सात कंपोनेंट होते हैं। कंपोनेंट्स का मतलब है कि वो किस किस चीज़ से मिलके बना होता है या फिर GPS क्या क्या चीज़ें कॉन्स्टिट्यूट करता है। तो GPS सिस्टम के कंपोनेंट्स में सबसे पहला है GPS एंटीना, सेकंड है GPS रिसीवर, थर्ड है GPS display and storage, fourth is interface, fifth is DGPS, sixth GPS ground control stations and last है GPS सैटेलाइट्स। आपको इन सारे कंपोनेंट्स के नाम ध्यान में रखने हैं कि GPS सिस्टम के कौन-कौन से कंपोनेंट्स हैं और इनका एक-एक लाइन में क्या-क्या फंक्शंस है, ये सारे जितने भी कंपोनेंट्स हैं वो क्या-क्या काम में आते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे GPS एंटीना की। एंटीना शेप और साइज के आधार पर अलग-अलग तरीके के आ सकते हैं, अलग-अलग GPS में यूज़ करने, अलग-अलग जगह पर GPS में यूज़ करने के लिए। इसका बेसिक सा फंक्शन जो GPS एंटीना का होता है वो GPS सिग्नल्स को रिसीव करने का जो काम है वही GPS एंटीना का वर्क है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे GPS रिसीवर जो कंपोनेंट है GPS सिस्टम का। GPS रिसीवर जो है उसका मेन काम है किसी भी ज्योग्राफिकल एरिया में, किसी भी स्पेसिफिक एरिया में कहीं पे भी जो ज्योग्राफिकल डेटाज होते हैं वहाँ से रिलेटेड जो भी डेटाज हैं उनके कलेक्शन करने का काम रिसीवर करता है। यानी कि एंटीना जो है वो GPS सिग्नल, सिग्नल्स को रिसीव करने का काम करता है। रिसीवर जो है वो जो पर्टिकुलर डेटाज होते हैं किसी भी ज्योग्राफी से रिलेटेड ज्योग्राफिकल डेटाज जो हैं उनको रिसीव करने का काम करता है। नेक्स्ट है GPS डिस्प्ले एंड स्टोरेज। तो यहाँ पे डेटा का स्टोरेज होगा, एक स्टोरेज का कंपोनेंट होगा जिसमें डिफरेंट टाइप के जो डेटाज एंड इंफॉर्मेशन होगी उसका कलेक्शन रहेगा, ताकि उन डेटाज को फर्दर फ्यूचर में भी यूज़ किया जा सके और उनका न्यूमेरिकली और ग्राफिकली, ग्राफिकली उनका यूज़ कर सकें। नेक्स्ट जो कंपोनेंट है वो है इंटरफेस, जिसमें कि इंटरफेस जो है वो किन्हीं भी दो डिवाइसेस को जोड़ने का काम करता है। यूँ नहीं है कि किसी भी एक डिवाइस को अगर पर्टिकुलर दूसरे डिवाइस से हमें कनेक्ट करना है तो वो इजीली कनेक्ट हो जाएगा। उसके लिए कुछ रूल्स, कुछ रेगुलेशंस, कुछ स्टैंडर्डाइज प्रोटोकॉल होते हैं। जब हम GPS सिस्टम को एक ब्रॉड लेवल पे, कंट्री लेवल पे यूज़ करते हैं तो इंटरफेस जो है वो कनेक्शन का काम करता है। नेक्स्ट है डीजीपीएस। डीजीपीएस जो पर्टिकुलर GPS सिग्नल्स होते हैं उनमें अगर कोई पोजिशनल करेक्शन आया है तो उस पोजिशनल करेक्शन को करेक्ट करने का काम करता है डीजीपीएस। मीन्स जो GPS सिग्नल्स हैं उनको पोजिशनल करेक्शंस प्रोवाइड कराता है। नेक्स्ट कंपोनेंट है GPS ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन या फिर कंट्रोल सेगमेंट। कंट्रोल सेगमेंट क्या करेगा, बहुत सारे नीचे जो मॉनिटर स्टे, स्टेशंस होते हैं वो मेजरमेंट कलेक्ट करेंगे कि कहाँ पर क्या करेक्शन चल रही है और कहाँ पे जो डेटा का प्रोडक्शन है वो सही चल रहा है। तो कंट्रोल सेगमेंट में डेटा को मॉनिटर किया जाएगा, जो मेजरमेंट्स हैं उनको मॉनिटर किया जाएगा एंड देन उनमें करेक्शंस वगैरह को चेक किया जाएगा। GPS सैटेलाइट या स्पेस सेगमेंट। स्पेस सेगमेंट वो सारी चीज़ों को इंक्लूड करता है जो कि सैटेलाइट्स या फिर रॉकेट से संबंध रखती हैं और प्रत्येक सैटेलाइट में चार एटॉमिक क्लॉक होती हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। तो मेजर मेजर आपको इनकी एक एक लाइन में आपको इनके फंक्शंस ध्यान में रखने हैं कि कौन सा किस टाइप से फंक्शन करता है एंड दूसरा कंपोनेंट्स क्या है GPS सिस्टम के, इनके आपको नाम पता होने चाहिए अच्छे से। GPS antenna, receiver, display interface, DGPS, ground control stations and GPS satellite.